से मज़ेदार बात पंडी जी आते मेरे पास और बहुत गैरा सवाल किया उन्होंने मुझसे पहले समझाया कहते हैं राहुल जी जो भगवान राम थे वो तपस्वी थे उन्होंने अपने पूरी जिन्दगी तपस्या में डाल दी साही अगल साही बार ठीक है पिर उन्होंने कहां गांदी जी हे राम कहते थे । गांदी जी का नारा था हे राम हे राम का मतलब क्या बताईए जब गांदी जी कहते थे हे राम उसका मतलब क्या था चुपो गए नई हे राम का मतलब राम एक जीने का तरीका थे एक जीने के तरीका थे राम सिर्फ एक बगवान राम सिर्फ एक व्यक्ति नहीं थे एक जिन्दगी जीने का तरीका थे प्यार भाई चारा इज़त तपस्या उन्होंने पूरी दुनिया दो दिखाया जीने का तरीका दिखाया और गांदी चे जब हे राम कहते थे उनका मतलब था जो भगवान राम है वो भावना हमारे दिल में है और उसी भावना को लेकर हमें जिन्दगी जीनी है ये है हे राम दूसरा नारा फिर उन्होंने कहा देखिए एक नारा हे राम सुनों सुनों डिस्टर्ब मत करो एक नारा हे राम मतलब जिस प्रकार से भगवान राम ने अपनी जिंदगी जी, जो उन्होंने तपज्या किया, जो उन्होंने समाज के लिए काम किया, जो उन्होंने प्यार फेलाया, भाईचारा फेलाया, वैसे ही अपनी जिंदगी जी नापना, दूसरा नारा, जैसियारा, जैसियारा, सिखाओं मैं यात्रवे बहुत कुछ सिखाओं जैसिया राम का मतलब क्या है देख मैं जैसिया राम का मतलब जैसिता जैराम मतलब क्या कि सीता और राम एक ही है सीता और राम एक ही है इसलिए नारा है जै सियाराम या जै सिताराम सही मतलब जो राम के जीना का तरीका था जो उनोंने सिता के लिए किया भगवान राम ने सिता के लिए क्या किया आप जानती नहीं हो क्या है क्या किया जाके सीता की इज्जत के लिए सीता के लिए लड़े सही तो जब हम जेसी अरांग कहते हैं हम सीता की याद करते हैं और समाज में जो सीता की जगह होनी चाहिए उसकी आदर करते हैं सही जै स्रिया रांग याद जै सिता रांग तीसरा नारा जै श्री रांग उसमें हम राम भगवान की जै करते हैं पंडे जी ने मुझे से पूछा मुझसे कहा कि आप अपनी स्पीच में पूछिए कि बीजे पी के लोग जै स्री रांग करते हैं मगर कभी जै स्रिया रांग और हे रांग क्यों नहीं करते मुझे बहुत अच्छा लगा बहुत त्यारी बात बोली